दिग्रस नगर पालिका की कई प्राइमरी स्कूलें जर्जर अवस्था में पहुंच गई है। कई डिजिटल स्कूलें डिब्बा बंद हो चुकी है। इतना ही नहीं, लक्ष्मी नगर की स्कूल नंबर 7 की नई इमारत तो व्यभिचार का अड्डा बन गई है, लेकिन पालिका प्रशासन और पालिका शिक्षा विभाग को इसकी कोई परवाह नहीं है। पेश है दिग्रस से संवाददाता जुबैर खान की ये स्पेशल रिपोर्ट।
भारत देश में स्कूलों को विद्या का मंदिर कहा जाता है। ये बात भारतीयों के विद्या के प्रति आदर और सम्मान को दर्शाती है। लेकिन जहां तक दिग्रस शहर की बात है तो स्थानीय पालिका प्रशासन की असंवेदनशीलता से शहर के विद्या मंदिरों की दशा दुर्दशा की एक मिसाल बन गई है। दिग्रस पालिका के तहत आने वाली लगभग सभी प्राइमरी स्कूलें पालिका मुख्याधिकारी से लेकर पालिका शिक्षा विभाग से जुड़े अधिकारी और कर्मचारियों की निष्क्रियता की भेंट चढ़ गए हैं। हम लगातार स्कूलों की दुरावस्था को उजागर कर रहे हैं। इसी श्रृंखला में हमने आज लक्ष्मी नगर में स्थित शाला नंबर 7 का दौरा किया, जहां स्कूल की खस्ताहाल पुरानी इमारत के साथ ही फर्जी डिजिटल क्लासरूम नजर आया। इसके अलावा यहां मुख्याध्यापक के कक्ष में रखे ढेर सारे टूटे हुए तालों से बीते कुछ सालों में घटित अनगिनत चोरी की घटनाओं की हकीकत भी उजागर हुई है। सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि पालिका प्रशासन की अनदेखी से यहां की नई इमारत व्यभिचार का अड्डा बन गई है। आजकल राज्य में एक पार्टी के नेता दूसरे पार्टी के नेताओं को कलंक बता रहे हैं। इस तर्ज पर दिग्रस शहर के प्राइमरी स्कूलें, जिन्हें हम विद्या मंदिर कहते हैं, इन विद्या मंदिरों की प्रचंड दुरावस्था की बात की जाए तो पालिका प्रशासन और पालिका शिक्षा विभाग की लापरवाही भी किसी कलंक से कम नजर नहीं आती। लक्ष्मी नगर की प्राइमरी मराठी स्कूल क्रमांक 7 के जो मुख्याध्यापक है, प्रभारी मुख्याध्यापक अनिल कवटकर जी हमारे साथ में, आइए उनसे बात करते हैं।
नमस्ते।
सर, ये बताइए कि किस तरह की समस्याओं का सामना आपको करना पड़ रहा है?
मैं एक साल पहले यहाँ ज्वाइंट हुआ हूँ और सबसे पहले यहाँ चोरी का बहुत तकलीफ है। बार बार चोरी होती, ताले तोड़े जाते हैं और ताले को घान लगाई जाती है, जिससे और कुछ व्यभिचारी लोग कुछ गंदी चीज़ें भी क्लास में डालते हैं। और उसके बाद में दूसरी समस्या यह है कि ये वॉल कंपाउंड को छेद गिराए हुए हैं दो, जहाँ से ये लोग आते और वहाँ पर हमने काटी की कुंपन करे तो कुंपन कांटे निकाल के और वहाँ से रास्ता बनाया है। और ये घास जो है अभी अभी हमने थोड़ी बहुत वर्गों के पास की साफ़ सफाई की, लेकिन इधर बहुत बड़ी बड़ी तादाद में है, तो ये साफ़ सफाई और स्कूल के जो खाते में पैसे नहीं हैं, पिछले साल से हमारे को पैसे नहीं मिले हैं। हमारे पास से अभी तक तकरीबन 10 से 12 हज़ार रुपये खर्चा होके अभी वो बिल वैसे ही पेंडिंग अभी तक मिला नहीं। और साल भर का 12,000 में 12,500 में साल भर का खर्चा निपटाना पड़ता है।
तो ये है अनिल कवटकर जी, जिन्होंने अपनी समस्याएं बताई हैं। यहाँ पर लक्ष्मी नगर की स्कूल में एक नहीं अनेकों समस्याएं हैं। दिग्रस की कई स्कूलें अपने विकास को तरस रही है। मराठी और उर्दू स्कूलों का हाल बद से बदतर हो चुका है। आप देख सकते हैं मेरे पीछे यहाँ पर एक नई इमारत corona काल के आसपास में यहाँ पर नगर पालिका ने खड़ी की थी और सुनने में आया था कि इस इमारत को करीबन 60 लाख रुपए खर्च किया गया है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि इस स्कूल की जो नई इमारत जो आप पीछे देख सकते हैं ये अपने उद्घाटन को तरस रही है। और चौंकाने वाली बात यह है कि जब हमने उस स्कूल के क्लासरूम का जायज़ा लिया तो वहाँ पर हमें चौंकाने वाली चीज़ें सामने आई है। मसलन वहाँ पर खिड़कियाँ टूटी फूटी है, कई तरह की असुविधाएं हैं। और दूसरी बात जो बहुत बुरी तरह हमको लगी वहाँ पर कि वहाँ कंडोम तक पड़े हैं। इसका मतलब ये है कि व्यभिचारी जो लोग हैं ये स्कूल उनका एक तरह से अड्डा बन चुकी है। यहाँ पर ताश खेलना, यहाँ पर शराब पीना और व्यभिचार करना ये आए दिनों होता ही रहता है और इस पर शिक्षा विभाग का कोई ध्यान नहीं है। शहरों के स्कूलों की जो प्राइमरी स्कूलें हैं मराठी और उर्दू मीडियम की हम कहें, इनकी स्थिति को देखकर बस हम यही कहना चाहते हैं कि शिक्षा विभाग इसका जल्द से जल्द संज्ञान ले इस समस्या का और इस सारी समस्याओं को दूर करे, क्योंकि इन स्कूलों की जो हालत है उसको देखकर अफसोस होता है और सिर्फ शर्म महसूस होती है। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान।